हालागे आप पहले ही बजा देतों समझदारों यह वाद समझ गया हूँ मैं अब अगले कभी के रूप में बोलाना चाहता हूँ देश के बड़े ब्यंग कार हैं और हास का एक ऐसा काम है उनका और ब्यंग लिखना एक बहुत बड़ी कला है भाई साब आगया तो आगया समझ में नहीं आता तो फिर बिल्कुल भी नहीं आता है और सही बता रहा हूँ भाई साब मेरे को तो आज तक ही समझ में नहीं आया हाँ ब्यंग मेरे को तो आज तक समझ में नहीं आया फिर भी मैंने इनको बुलाया अच्छा भाई साब मैं बता रहा हूँ चुवान साब हमारे विर्दा वाले वड़े तीज हैं बिल्कुल इंजिनियरिक माइंड है एक बार एक हमारा मित्र मच्छरदानी में सो रहा था एक मच्छर घुसा उसने दिखा कहा से उसने का बड़ा च्छेद यार इसमें सुगत जाता तो उसने अपने भाई से कहा बोले भाईया ये मच्छर आता है इसमें से अपने को काड़ता है बोले अभी इंतजाम कर देता ह तो उसने दूसरा छेद और कर दिया वो यार सोच के रहे है कि यार अजीवाद में एक तो है दूसरा भी कर दिया तो जैसे उसने दूसरा छेद किया वो ले यह क्या है वो ले अभी इंतिजाम कर देता हूँ एक पाई बलाया इसमें से उसमें भसा दिया अब वो मच्छर जाए इधर से निकल के बाहर आ जाए तो इतना दिमाग का तेज रहे वाई सब बिर्दा का आदमी तो मैं हाँ हसने की बात निये इस मैं मैं अब आपके सामने हमारे यादर निये राजन दी चुहान को आमंत्रित करता हूं एक ब्यंग के साथ के एक सेठ ने कुट्टे को बिस्किट खिलाया एक सेठ ने कुट्टे को बिस्किट खिलाया कुट्टा जमीन पर गिरा फड़ फड़ाया सेठ का दिल घवराया बोली लगता है कुट्टा मर रहा है कि भूले लगता है कुट्ता मर रहा है मैंने का सेड़ जी घवरा मत कुट्ती ने राम देव का बिस्कुट खाया यूगा कर रहा है आठ से तो के भ्यंग हो जाते हैं है एक और देखेगा कि एक करोड़ पती आदमीने अम्मानी बंदु से कहा को मुझे बढ़ा आदमी बना दू एक करोड़ पती आदमी ने अम्मानी बंदू से कहा कि मुझे बड़ा आदमी बना दो तब मैंने उसकी कलाई पकड़ी अपने उवर खीचा मैंने कहा आपको अम्मानी बंदू बड़ा नी बना सकता है राजी चोरस यह बड़ा बना सकता है बोले कैसे और अम्मानी बंडु के बाजू में खड़ा वगा तो क्या खाक बड़ा होगा जोड़दार तालियां बजाएगा परम सम्मानिये राजंदी जी चुहान भोपाल बड़ा अच्छा मंचे बड़ा नगर के सद्धालू सुनुताओं को नमन करता हूँ मोदी जी इतने सालों में बिदेशों से काला धनी ले आए नहीं ला पाए और आप बिड़ा वालों ने पाली से एक मिट में लाकर मंचे का संचालन कर वा लिया अभी कुट्टे की बात कर रहे थे हमारे भुपाल में भाई साथ परसों तक कुट्टा पकड़ो अभियान चलना था परसों तक चलना था और परसों इनका फोन आए कि मैं आ रहा हूं और अपन साथ आएंगे इंदोर से तो बोपाल में कुट्टा पकड़ो अभियान चल ला था साब और भगवान की ऐसी करपा हुई कि अपन नहीं पकड़ा है समझ में नहीं आई ये तो कह रहे थे कि बिर्दा के लोग भोज श्यार मैं ये कह रहा हूं भाई साब फिर से सुनो बोपाल में कुट्टा पकड़ो अभियान चल ला था भगवान की करपा देखी अपन नहीं पकड़ा है कल मुझे पता चल ला कि कुट्टा पकड़ो अभियान इंदोर में भी चल ला है तो मैंने इनको फोन लगाया मैंने का पठ्ठा पकड़ा नहीं जाए मैंने इंदोर फोन लगाया दिनकी बेटी ने उठाया मैंने का बेटी पापा है बोले जी नहीं अंकल वो तो बाहर सड़क पर घूम रहे और ये मैंने का बेटा उन्हें जल्दी से बुला और मैंने फोन रख दिया थोड़ी देर बाद मेरे मन में फिर आई कि कहीं ऐसा नहीं हो भाई पकड़ा गया हो मैंने फिर फोन लगाया तो फिर इनकी बेटी ने उठाया मैंने का बेटी पापा आ गए और क्या खाना खा रहे हैं पुले जीन यंकल मम्मी के हाथ में चपल है और वो सिर खुजा रहे हैं मम्मी के असली में बिलकुत सही बात है इसलिए ज़्यादा प्रतिक्रिया दे नहीं पाता आदमी जब अपनी सच्चा ही सामने आती है हमारे देश के बिड़े मना है सच कोई सुनना नहीं चाहता जूट कोई बोलता नहीं है हलाक एक बात और इस पस्ट कर दूँ साब कि हम किसी राजनितिक पार्टी के संभा हक लोग नहीं है बिलकु केलियर आपके मनोरजने के लिए लोगों के नामाम ले ले लेते हैं कोई मामला नहीं बनता हमारा कोई लेना देना किसी पार्टी से नहीं है यहां विबिन पार्टि के लोग जो होते हैं वो चप्पल और जूते के रूप में भाह नीचे उतार के जाते हैं यहां हम सब कवी और सायरा लोग है बाकि कोई मतलब नहीं लेता तो मैंने फिर इनकी बेटी ने फोन उठाय तो मैंने बेटे पापा आ गए और क्या खाना खा रहे हैं बोले जी नहीं अंकल मम्मी के हाथ में चप्पल है और वो सिर्ख हो जा रहे हैं मैंने फट से फोन रख दिया मैंने का मामला गंबीर है मैंने फट से पोन रख दिया मेंका माम दा गंबी रहे थोड़ा ठंडा होने दो फिर अपन बात करते हैं कि मांजरा क्या है पात दस मिट के बार भाई साब मैंने फिर फोन लगाया अब की बार इनकी सिर्मती ने उठाया मैंने बहाबी जी भाई साब है के गए मैंने का भावी जी भाई साब है के गए बोले भाईया वो तो गए लेकिन जाते जाते मेरा दिल दुखा गए जाते जाते मेरा दिल दुखा गए सफेद कुटे के लिए घी लगी रोटी रखी थी खुदी खा गए सफेद कुट्टे के लिए घी लगी रोटी रखी थी खुदी खा गए और यह तो मेंने का भावी इसमें दिल दुखानने की क्या बात है सफेद कुट्टे की रोटी काला कुट्टा खा गया यह भी बाव जोरदान ता दिया मैं इसलिए राजु भाई से कह रहा था कि मुझे मच्छेडो यह लोग क्या है राजु भाई मुझे इतना कमजोर कभी समझते हैं साब कि मुझसे ओपनिंग कर वा रहा है मैं दस नम्मर का खिला रही लेकिन कर वा रहा है तो कोई बात नहीं हम तो इनकी फिर भी तारीफ ही कर रहे है हम तो कहते हैं कि राजु भाई जैसी सोच वाला आदमी राजु भाई जैसी हिम्मद वाला आदमी राजु भाई जैसा निन्ने लेनी की छमता रखने वाला आदमी कोई है ही ने ये वो आदमी है साब के लमड़े घोड़े पर दाव लगा के रेस जीत लेता है और काबली घोड़े वाले चने चबाते रह जाते है अपने देख लिया ना मुझे आना चाहिए था ये मैं जलाल मेकस से सीनियर आदमी हूं साब ये जलाल भाई के कहने से ये आदमी ने मुझे पहले नमर पर खड़ा किया जलाल भाई को तो मैं भोपाल में निपट लूँगा मगर इनको इन दोर में पकड़ने जरा मुस्किल होता है तो मुझे यहां खड़ा कर दिया साब मैंने जरूर सोचा मैंने का यार इस आदमी की सोच की सप्लाई जरूर मोधी प्लांट से आ रही है क्योंकि मोधी जी के दिनने भाई साब ऐसे ही चोकाते है तो भूंके लोगों के लिए सोचाले बनवाते है अब आदमी भाई साब खाये गई नहीं तो जाए गई नहीं और जब जाए गई नहीं तो सोचाल है काम आए गई सोचाल है अब ऐसे करवाते हैं छेड़ देते हैं आदमी को मैं केता हूं मुझे मच्छेड़ा करो मैं बहुत सीधा सब्सक्राइब आदमी ओपिनिंग करवा रहे हूं चुप चाप करवा लो पांग देस मिर्ट टाइम पास करूंगा चला जाओंगा पत्नी के डर के मारे भगा भगा फिरता हूं यहां तक आ गया भाई सब पत्नी से को नहीं डरता है वो भाई सब बेठी हुए है पूछो अभी हाला कि मैं नाम नहीं लूँगा लेकिन वो आधी और अचै के इतनी दवंग कवित्री हैं साथ भूंग कवित्री लेकिन वृपत्र रहां चैका है मि crews नकाही है वह इनका構े मुजे कारण बबताया तो मैंनि समझाया मिन का बिरद्धा नकर में डरने का कोई गम नहीं है मैं दावे के साथ कह सकता हूँ यह भी आसराम नहीं है वाँ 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 अरे आना चीजे वाई जोड़ना बजा तालिये जरा क्या वात है साथ मैं दावे के साथ कह सकता हूँ यह भी आसराम नहीं लेकिन भाई साब मेरी किसमत खराब तीन चार तो वहीं पेठे हैं और दुर्भा के जाथ यह एक तो मंची संचारन कर रहा है तो हेमा जी बोले मंच संचारन वाले आसराओं की फिकर आप मत कीजिए ऐसे तो मैं ने पड़ सकती हूँ मैं इनका कैसे बुलिस के राम रहीं समझ लूँगी तो मैं हनी प्रीद बन सकती हूँ तो एम कभियों में ऐसा होता रहता है चलता रहता है मैं बात कर रहा था मोदी जी की कि सोच सोचाले मतलब काम नहीं आए कोई बात में सोच काम आना चाहिए सोच बड़ी हो तो काम बड़े होते हैं और हम खड़े हैं इसलिए राजु भाई पूछते हैं अभी मुझे जलाल मैकस जी को मुंबई लेक चले गए मनका क्या है बोले यार मेरे गीत की रिकार्ड नहीं है मोदी जी के लिए 2019 के चुनाओं में बज़ेगा तो मनका तेरा गीत बज़ेगा हमारा क्या बज़ना है बोले नहीं नहीं कभी सम्मिनन भी है आप लोग कभी ता सुना नहीं तो साब हम लोग चले गए बढ़िया कारिक्रम हुआ लोटने का प्रोग्राम बन गया थोड़ी देर बात पता चला कि भाईया का पेड़ दुखरा है बहुत तेज पेड़ साब इत्ता दर के जलाल भाई तो बिलकुल बेहोस हो गए घबड़ा का उनका खुद का पेड़ बहुत निकला हुआ असाइज से चैर पांच फिट आ गए है जलाल भाई का तो वो तो पेड़ के मामलें बहुत घबडाते है तो हम साब इनको अस्पताल लेके गए अस्पताल पहुचते ही भाई ना खो दिया भाई हो गया बेहोस और जिस अस्पताल के डाक्टर ने चेक किया और जैसी जांच रिपोर्ट सुनकर हैरान रे जाएंगे आप तो मिनका क्या हो गया फिर वोई जांच रिपोर्ट सुनकर हैरान रे जाएंगे आप तो मिनका भाई सब क्या हो गया बोले जांच रिपोर्ट सुनकर हैरान रे जाएंगे आप इस आदमी को या आदमी मा बनने जा रहा है जबकि बनना दैसे बाप यह आजमी मावन ने जा रहा है जबकि बनना दैसे बात मिनका कोई बात नहीं साब योन परिवर्तन का मामला है हो जाता है आजकल दुनिया में कह नहीं हो रहा है वो हमारे मद्दपर 36 गड़ की एक ख़बर पड़ी होगी आपने कि कि नरों ने भ शाखे लोट आऑं डिंदोर में आकर देखा दिनका बेटा था खांस खांस का परेशान नहीं कूझ है कियो है अलै वो लेङ्ञे पापा आठे दिन हो गए चल्व लेग्टर के पास डाप्टर के पास जाकर ले गए गया टाक्टर को दिखा कि एड़ॉत साह तuh मciones बारा अ लड़के दोक्तन ने लड़के को चेक किया और वो भड़ाने की क्या वाल है आने आपका लड़का तो वह उवां थे बापतक्षा एक दिन मास्चर साहब ने स्कूल पर पूछ लिया उससे का जिसकी बहुत-षस स्की भेश नामक मुहाबरे का अर्थ बताओ लड़का बोला सर एक लाठी लाके मुझे दे दो और थोड़ी देर के लिए आप भेंज बन जा इतना तेज लड़का सा पट्टा फेल हो गया रिज़र्ड देख के भाई को बहुत गुस्सा है इदा मारा मारा फिर के तो बिचारे हम लोग पईसे कमाते किसी जन्म में जब कहते हैं साब के सिराब मिलता है जैसे बाब आप का भी घुस्से मोझे लेते न वुलत को बेवा को तुमारा मारा फिरेगा तो यह जो कभी देख रहे हैं ना यह मारे मारे अभी परदान अज्या पकजी बेठे थे और वो एक बड़ा सब् मैं भूत देर से उस सब्राय के सूछ रहा हूं। वेकले लोगे विदवान कभी। मैं उन्हें बता देना चाहएता हूँ ककर विदवान हे तो कभी हो यह नी सकता। और अगर कभी हे तो विदवान होने का प्रिस्ट है ली। अगर साब बिद्वान होते तो यह तस पंदर सुवताम बेट के कविता सुना थे आप बताओ यह से दो लड़के और मिल गए मैंने क्यों कैसे आया हो बोले कविता सुन ले तो मैंने का पड़े लिखे हो दो भाई थे वो बोले नहीं साब हमारे पिताजी गरीब है इसलिए एक को पढ़ाया और एक को लिखाया मेंने का दोलों के एक साथ नहीं पढ़ाया है लो रिकता पाई से नहीं था एक खाली पढ़ पाया और एक खाली लिख पाया इतनी समझदार कुलिक कमी लोग होते हैं तो सब वहां से लड़के का रिजल चाहे तो इनने उसको एक आई ना पास हुआ ग्रेस से क्या हाथ मिला लिया है कांग्रेस से और वो तेरा भाई तेरा दोस्त चार-चार बिसे में उसने डिक्टेंशन पाई है तेरो पाई है ते और वो तेरा एक दोस्त जिसे चार-चार पिसे में डिक्टेंशन पाई है वो क्या भाई पाई है लड़का बोले डेडी वो ना भाईच पाई है ना बास पाई है वो तो हमाला शमादबादी भाई है बहुत बढ़ीया, बहुत बढ़ीया साब तो ऐसा हो जाता है कभी-कभी बड़ी समस्य आए, पैदा हो जाती है मैं जब भी साब किसी कभी सम्मेलन में जाता हूं तो परणाम करना नहीं भूलता पहले मैं क्या करता था साब कि आगा है करते रहता थे यह काया में पास के लाग क्या करता है कभी है क्या कि अ इंधार कान में साथ गुर दिया और वो मैंने साथ ऐसे बेटा है कि हर कभी संबिलन वह काम करता है और फिर मैंने एक कवी को सिख्षा दी वह यह से करता था पूर जी को प्र closer करता हो तो मैंने उनको गुर्जो दिया वो देखिए आप चले के साथ जदा प्रणाम करने की ज़ोत नहीं है आप जब घर से कभी संब्धलन के लिए निकलते हो तो पहला प्रणाम अपनी पत्नी को करे आओ घर में सुरक्षित हो जाओगे और जाओ निसमें पर इंठाओ तो दूसरे अम सेस्थ्टे को पर लिय estos लुगा, मंच में सुरक्शित हो जाओगी और तीसरे प्रॉण जहां कभी संबन काliner हो रहा है, वह कि पलिस को कर लियो रहा है, यूद जब तीन प्रड़ामों में सुरक्षित हो रहे हो तो इतने सो सो पचास पचास प्रड़ाम करने के क्या जरूरत थे तो मिनका भाई साथ प्रणाम करने से अगर आदमी सुरक्षित हो जाता तो हमारा देश बी आई पी लोगों की सुरक्षा के लिए हजार लाग पुलिस में क्यों खपाता वो पैसा बचाता वो पैसा बचाता और गरीब की योजनाव में काम लगाता बोले मास्टर साथ हम भी सिक्षक हैं पेसे से लेकिन योग नहीं है इसलिए यहां कप्चा पड़ रहा है तो कहले लगे मास्टर साथ आपको तो ग्यान माटने की आदत पड़ी है आपको तो ग्यान माटने की आदत पड़ी है आपको पता ही नहीं है मेरी खाट के पास पत्नी तीन दिन से टंडा लेके खड़ी मैंने का बात क्या बोले इस महीने तनखा नहीं मिली तो मैंने का मतलब बोले साथ पूरे महीने भर पत्नी मुझे दुर्वावार करती जिस दिन तनखा मिली होती बस उस दिन वो मुसे तमीज से पेस आती है तो मैंने प्या हुआ आज तमीज से पेस आना था लेकिन तंखा नहीं मिली तो या तमीजी हो गई एक दिन भी शुकून से नहीं मिला तो मैंनुको फिर तुम कड़ के रहते हैं गधरपंती बोले मैंने क्या कि असाब को खुद का पकड़ कर घर में ग्रेयुद के दोरान खुद का पकड़ कर ग्रेवान अपनी पत्नी से कहा आइंदम उसे तम इससे बात की तो लेने के देने पड़ जाएंगे तुम मारते मारते ठक जाओगी हम इतनी चप्प लखाएंगे तो साथ पत्नी पीडित अकसर सारे कभी पत्नी पीडित होते हैं अच्छा एक पत्नी से पीडित हो तो समाल लेता आदमी हमारे जलाल भाई तो बिचारे दो-दो से पीडित है और तीसरी वो पडोसन आ गई तो मुझसे कहले लगे यार चोहान क्या करूँ मेंयरे क्या हो गया जादा कहले लगे पिछले दिन से वो हाध दो कर मेरे पीछे पड़ी है पिछले दिनों से वे हाध दो उसे देखती है पास आकर एक दिन मैंने उसे भतक रहा एक दिन मैंने उसे भतक रहा जीब उन्या तो वाई हा तावारा साधी छिज woh ऑकर विभाहित मर्द जानती हो, वह बुली अंजाम से कून डरता है? रही बबाभा तुम से मिलने को दिल करेता है रही बबाभा तुम से यह हम मझे कर रहे हैं जलाल भाई, अकेले पड़े हूए हैं हम कलारी पर जाएं या खोलें नहीं खोलें, आप से मतलब आप काला धनो हमें सफेद नहीं करना किया लग कि मैं काला धनू कलारी खोलो सफेद हो जाएगा क्यों खोलू भाई यह अभी मुझे आप पीती सुना रहे थे किया लग यार चोहान साथ मेरे साथ घटना बड़ी अजीब होती है राजू भाई की है बात मेरे साथ घटना कपड़े बात में धोता हूँ पहले पत्नी मुझे धोती है एक दिन पत्नी सुबही सुबह मुझे धो रही थी एक दिन पत्नी सुबही सुबह मुझे धो रही थी और ये द्रस देखकर मेरी विवाहित बेटी बड़ी खुस हो रही थी वह बोली मम्मी मुझे भी अपनी सस कि बहुत आ रही है याद ममी मुझे भी अपनी ससुराल की बहुत आ रही है याद एक महीने से बगर धुले घूम रहे होंगे तुम्हारे दामाद मा बजाएर चलो उन विदाइं में दिला दे मुझे कपड़े धोने की एक ओंगरी आज कल जाड़ों से काम नहीं चलता नेताओं की तरह मजबूत है इनकी खोपड़ी